हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel true smile in gardening में। फ्रेंड्स, मेरे पॉट में ये देखो आम का छोटा सा पौधा निकल आया। इसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। गर्मियों में सभी को आम पसंद होते हैं, तो मेरे घर में भी गर्मियों के सीज़न में आम आते थे। बच्चों ने पता नहीं कब खाकर कोई एक आम की गुठली को इस पॉट में दबा दिया था, मुझे नहीं बताया था। लेकिन देखो अक्टूबर का मंथ चल रहा है और गर्मियों में आम लगाया था, सो इतने दिनों में ये आम का पौधा इतना बड़ा हो गया। मैंने सोचा ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर किया जाए। सो फ्रेंड्स देखो, आम का पौधा वैसे तो घर में नहीं लगाना चाहिए, हम सभी जानते हैं आम घर से बाहर ही अच्छा रहता है, क्योंकि एक तो ये पौधा बहुत बड़ा हो जाता है, आगे चलकर पेड़ बन जाता है जो कि हम अपने टेरेस पे नहीं रख सकते। दूसरा, वैसे भी कहते हैं वास्तु के हिसाब से घर में आम नहीं लगाना चाहिए, अपने घर के बाहर ही रखना चाहिए। लेकिन ये मेरे बच्चों ने घर में लगा दिया था, स्पॉट में गुठली को दबा दिया था, जो कि ये जर्मिनेट होकर इस तरह से छोटा सा प्लांट बन गया। तो मैंने इसको पेड़ तो नहीं बनाना है, लेकिन आम के पत्तों का और भी कई जगह यूज़ होता है। सो मैंने सोचा नवरात्रों में इसके पत्तों का इस्तेमाल हो जाएगा, पूजा में इसके पत्ते चाहिए होते हैं, सो इसलिए इस पेड़ को मैंने नहीं निकाला। सो मैंने आपके साथ जानकारी शेयर करना चाहती हूँ कि आप घर में भी ज़रूरी नहीं है कि नर्सरी से ही आप आम का प्लांट लेकर आएंगे तभी ये आप लगा सकते हैं अपने बगीचे में। अगर आप आम लगाना चाहते हैं तो आप घर में जो आम खाते हैं उसकी गुठली को दबाकर भी मिट्टी में आसानी से प्लांट तैयार कर सकते हैं। फ़र्क कितना होगा, आप जो गुठली से तैयार करेंगे घर में इस प्लांट को, उस पर फल जल्दी नहीं आते हैं, और जो नर्सरी से लेकर आते हैं वो कि ग्राफ्टेड होता है, तो इसलिए आपको उस पर जल्दी से फल मिल जाएगा। अगर आप खाने के लिए या आम के लिए इस प्लांट को लगाना चाहते हैं तो नर्सरी से लाकर ही लगाना चाहिए, क्योंकि ग्राफ्टेड होने की वजह से आपको जल्दी से जल्दी उस पर फल मिलने लगेंगे। और अगर वैसे ही अपने घर में ग्रीनरी चाहते हैं, अपने गार्डन में ग्रीनरी बनाना चाहते हैं या आम के पत्तों का कोई और यूज़ चाहते हैं तो आप इस तरह से लगा सकते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से free में आपके घर में एक नया प्लांट तैयार हो जाएगा। सो आपको ये जानकारी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो। धन्यवाद।